Hello dear friends and students, once more you are welcome to my YouTube channel English Max. हम लोग 2020 में जो 36 पेपर हुए थे CHSL के, उसमें से दो पेपर हम लोग डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी, और आज डिस्कस करने जा रहे हैं तीसरा सेट।
तो ये है हमारा आज का discussion CHSL 2020 का set 3 आज हम लोग करने जा रहे हैं। तो चलिए आगे बढ़ाते हैं आपका क्वेश्चन नंबर 1, और ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 1 आपकी स्क्रीन पर। देखिए इसमें पूछा क्या गया है, पूछा गया है देखिए मीनिंग ऑफ द इडियम, ये लिखा आपका इडियम, और इडियम क्या है, पुल समथिंग ऑफ। क्या इडियम है आपका, पुल समथिंग ऑफ, ये रहा आपका इडियम। तो पुल समथिंग ऑफ का क्या मतलब होता है भैया? पुल समथिंग ऑफ का मतलब होता है कि किसी भी काम को सफलतापूर्वक करना। ठीक है, मैं हिंदी में आपको बता दिया, अब लिखूंगा नहीं हिंदी में, किसी भी काम को सफलतापूर्वक करना। तो चलिए देखिए ऑप्शन कौन-कौन से आते हैं। पहला लिखा है take out the cover of lid, ढक्कन खोलना, ये तो होने वाला नहीं है। चलिए दूसरा देखते हैं, make something happen. Make something happen का मतलब क्या हुआ कि कोई कार्य होना, मतलब मेक समथिंग हैपन मतलब आप कारण बन रहे हैं उस कार्य के होने का। ठीक है, तो किसी कार्य को सफलतापूर्वक करना या किसी कार्य को मतलब करवा लेना, यही होता है किसी कार्य को, अ, करवा लेना, उसी को सफलतापूर्वक करना। आगे लिखा है ड्रैग समथिंग फोर्सफुली, किसी चीज़ को ज़बरदस्ती बलपूर्वक खींचना, ये नहीं होगा। Make a lot of noise, बहुत ज़्यादा शोर मचाना, ये भी नहीं है। तो काम सफल होना या काम पूरा होने के लिए यही एक ऑप्शन है आपका बी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। और ये रहा हमारा दूसरा क्वेश्चन। अब देखिएगा दूसरे क्वेश्चन में पूछा क्या जा रहा है। पूछा जा रहा है कि किस सेंटेंस में एरर है। देखिए यहाँ से हमको एरर दिख गई, बाकी हमने और कुछ पढ़ा वढ़ा नहीं है भाई। अब एरर में देखिए पहला वाला पार्ट दिया है I would have I would have died, मैं मर ही गया होता। अब ये दूसरा सेंटेंस है, यहाँ से ये कंडीशनल सेंटेंस है। उसके बाद लिखा if he did not dress my wound that day, तो ये कंडीशनल सेंटेंस है। कंडीशनल सेंटेंस में क्या होता है भैया कि आपका सेंटेंस if से स्टार्ट हुआ, इफ़ से स्टार्ट होने के बाद ठीक है, अगर आप हैड के साथ थर्ड फॉर्म लगाए हैं, ध्यान रखिएगा सीधे रूल पर आ गया, अगर आप हैड के साथ थर्ड फॉर्म लगाए हैं इफ़ वाले में, तो इसके बाद क्या होता है, इसके बाद होता है कि आप सब्जेक्ट के साथ वुड have लगाएंगे।
क्या लगाएंगे? वुड हैव और थर्ड फॉर्म लगाएंगे। क्यों सीधे इसी पर उतार आया? क्योंकि देखिए हमारा यहाँ पे लिखा है वुड हैव डाइड, हमारा वुड हैव डाइड लिखा है तो इधर हमारा क्या होना चाहिए था? हैड नॉट ड्रेस्ड। ठीक, समझ में आ गई ना? तो अगर रिजल्ट वाले में वुड हैव डाइड लिखा है तो इफ़ वाले में हैड नॉट ड्रेस्ड होना चाहिए था। रूल तो यही कह रहा है, यहाँ होना चाहिए था हैड नॉट ड्रेस्ड। ठीक, तो हमारा एरर कहाँ हुआ? यहीं पर हुआ। दूसरी बात है कि अगर इफ़ के साथ हैड ना लगा होता बल्कि वर्ब की सेकेंड फॉर्म लगी होती तो दूसरे वाले सेंटेंस में हम क्या लगाए होते? केवल वुड के साथ फर्स्ट फॉर्म लगाते। लेकिन अगर इफ़ के साथ वाले में हैड के साथ थर्ड फॉर्म लगी है तो हम आगे क्या लगाएंगे? वुड हैव के साथ थर्ड फॉर्म। तो यही हमारा आंसर भी है, देख लीजिए एक बार फिर दिखा रहे हैं। आई वुड हैव डाइड ये लगा, और इफ़ के बाद क्या होना चाहिए था? If he would not have dressed. तो ये जो यहाँ लिखा है इफ़ ही डिड नॉट, यहाँ होता if he had not dressed. बात समझ गए? तब हमारा ये काम सही होता। तो ये आपका आंसर कौन सा हुआ? ये आपका आंसर हुआ बी वाला। ठीक है ना, क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। और ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन नंबर थ्री में देखिए क्या लिखा है, एक ईडियम दिया हुआ है। अब ईडियम का मतलब हुआ कि आपको इसकी मीनिंग बतानी है, और वर्ड दिया है go to dogs. Go to dogs का मतलब होता है गेट स्पॉइल्ड। क्या हो जाना? गेट रुइंड, ऐसे ही कर लें, गेट रुइंड या गेट स्पॉइल्ड मतलब ये हो गया कि बर्बाद हो जाना। ठीक है, अब तो समझ गए ना, गेट स्पॉइल्ड गेट रुइंड हमने छोड़ के अब आपकी मन का बोल दिया ना आपके जो सुनना चाहते थे। ठीक है, बर्बाद हो जाना। तो बर्बाद हो जाने के सेंस में इसमें कौन सा वर्ड आ रहा है? वांट समथिंग बैडली, ये तो बिल्कुल नहीं होगा। <clears throat> गो क्रेजी, क्रेजी हो जाना, ये बिल्कुल नहीं है। फेल मिजरेबली, बुरी तरह फेल हो जाना, ये संभावना है होने की अगर चौथा इससे बेहतर ना हुआ तो। और डी है डिटेरियरेट, डिटेरियरेट शॉकिंगली। डिटेरियरेट का मतलब क्या होता है? कोई चीज़ वर्सन हो रही है, बैड थी, बैड से क्या हो रही है? वर्सन, मतलब बदतर हो रही है। और शॉकिंगली मतलब बहुत बुरी तरह, कोई चीज़ बहुत बुरी तरह बद से बदतर होती जा रही है। इसका मतलब वो चीज़ क्या हो रही है? स्पॉइल्ड हो रही है। इसका मतलब वो चीज़ क्या हो रही है? बर्बाद हो रही है। बात समझ में आ गई? तो ये वाला हमारा सी वाला ऑप्शन ठीक तो था, लेकिन अब इस सी वाले से ज़्यादा अच्छा क्या है? डी वाला। ठीक है, अगर डी में कुछ गड़बड़ होता तो सी काम चलाऊं हो जाता, हम लगा सकते थे सी को। ऐसे दो रिस्क कभी-कभी आ जाते हैं। ए और बी तो हंड्रेड परसेंट गलत हुआ और सी वाले में कुछ संभावना थी सही होने की, लेकिन डी वाला ज़्यादा अच्छा निकल गया, इसलिए सी वाला गलत हो गया। ठीक है, चलिए इसका आंसर क्या हुआ? थर्ड का, थर्ड का है सी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
तीन क्वेश्चन हम लोग कर चुके हैं, ये रहा आपका चौथा क्वेश्चन। ठीक है, देखिए चौथे क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, पढ़ के देखते हैं। Most appropriate to fill the blanks. ठीक है, ये तो ब्लैंक दिखाई दे रहा है तो क्वेश्चन पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको फिलर भरना है, खाली जगह भरना है। क्या पूछा गया है स्टेटमेंट, द पैसेंजर्स वेटेड, यात्रियों ने इंतज़ार किया, फॉर द लोकल ट्रेन, बहुत अच्छा, टू अराइव। तो पैसेंजर्स ने लोकल ट्रेन के आने का इंतज़ार किया। अब ये पूरा सेंटेंस तो है, अगर हम यहाँ खाली जगह ना लगाएं तो passengers waited for the local train एकदम कंप्लीट सेंटेंस है। अगर कौन सी ऐसी चीज़ है जो अब यहाँ ज़रूरत है, वो ज़रूरत है इन्होंने किस ढंग से ट्रेन का इंतज़ार किया था। अब हमें यहाँ क्या लगाना है, मैनर लगाना है, क्योंकि सेंटेंस अपने आप में कंप्लीट है, अधूरा नहीं है। और ये देखिए चार के चारों क्या दिए हैं, मैनर दिए हैं, सब के सब मैनर दिए हुए हैं। अब देखना है इसमें कौन सा सूटेबल मैनर है। सिचुएशन ध्यान में रखिएगा, पैसेंजर ट्रेन का इंतज़ार कर रहे हैं तो हेस्टिली करेंगे। हेस्टिली क्या होता है, कार्य करने का ढंग। इंतज़ार करना हेस्टिली नहीं होता, इंतज़ार कोई कार्य हेस्टिली होता है, इंतज़ार हेस्टिली नहीं होता। मतलब हेस्टिली का मतलब समझ रहे हैं ना, जल्दबाजी में। पेशेंटली का मतलब क्या हुआ, धैर्यपूर्वक। अच्छा ये बताइए कि इंतज़ार आपको कैसे करना पड़ेगा। ठीक है, आप स्टेशन पर बैठे हुए हैं और अनाउंसमेंट हुआ, मान लीजिए आपकी ट्रेन साढ़े बारह बजे की है और अनाउंसमेंट होता है कि आज ये वाली ट्रेन एक घंटा देर से आ रही है, तो क्या कर लेंगे आप? <clears throat> अगर ट्रेन देर से आ रही है तो जल्दबाजी करके आप क्या करेंगे? अगर हेस्टिली आप हेस्टिली हैं भी तो व्हाट कैन यू डू, क्या कर लेंगे? कुछ नहीं कर सकते ना, चुपचाप बैठ के इंतज़ार ही करना पड़ेगा। तो आप चुपचाप बैठ के इंतज़ार करेंगे तो कैसे इंतज़ार करेंगे बताइए? धैर्यपूर्वक इंतज़ार करेंगे ना, कुछ कर तो लेंगे नहीं ट्रेन का। तो इसलिए सबसे सुटेबल क्या है, धैर्यपूर्वक इंतज़ार किया। कंसिडरेबली का मतलब क्या होता है, बड़ी मात्रा में। और मीकली का मतलब क्या होता है, टिमिडली, समझ रहे हैं ना। मीकली का मतलब वैसे मीक माने होता है निहायत ही सीधा साधा, तो टिमिडली, टिमिडली का मतलब क्या होता है, कायरतापूर्वक। तो अब ट्रेन का इंतज़ार कायरतापूर्वक होगा, ये तो कोई बात नहीं बनती है भाई, इसका कोई वो क्या कहते हैं कंटेक्स्ट ही नहीं है, कोई रेफरेंस ही नहीं आया। और कंसिडरेबली मतलब बड़ी मात्रा में, बल्कि यहाँ होना चाहिए इंतज़ार करने का ढंग। तो ट्रेन का इंतज़ार आई थिंक पेशेंटली होगा, और अगर पेशेंटली नहीं भी करेंगे तो ट्रेन का कुछ कर नहीं लेंगे। <clears throat> ठीक है, तो ये हुई बात। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव। ठीक है, बोलते बोलते मुंह दर्द करने लगा, पानी पीने लगा था। चलिए ठीक है, अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है एंटोनियम बताना है आपको। एंटोनियम किसका बताना है? इंडिग्नेंट का बताना है। इंडिग्नेंट का मतलब क्या होता है? नाराज, गुस्से में। इंडिग्नेंट का मतलब क्या हुआ? जब कोई आदमी आपसे बहुत ज़्यादा क्या हो, एंग्री, लाल पीला हरा नीला बैगनी, गुस्से में एकदम, तो ये एंग्री हो जाता है। आप समझ में आ गए? तो आपको बताना क्या है? एंटोनियम। और इंडिग्नेंट एंग्री होता है तो अनॉयड क्या हो गया? उसका सिनोनियम हो गया, ठीक है। प्लीज्ड क्या हो गया? यही उसका एंटोनियम हो गया। प्लीज्ड माने खुश, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो गया, एंटोनियम हो गया। चलिए पीप्ड का मतलब क्या होता है? पीप्ड का मतलब भी वही होता है, नाराज, गुस्से में, ये साइनोनियम हो गया। अपसेट का मतलब क्या हुआ? उसका मूड खराब है, तो करीब करीब ये भी साइनोनियम हो गया। एकदम एग्जैक्ट साइनोनियम नहीं है, लेकिन करीब करीब साइनोनियम ये भी है। तो चलिए आपका दो काम बन गया ना, एक तो नाराज होने के इतने सारे वर्ड मिल गए। देखिए इंडिग्नेंट मने नाराज, अनॉयड मने नाराज, पीप्ड सॉरी पीप्ड नहीं, पीप्ड मने नाराज, और अपसेट मतलब दुखी हो गया, एंग्री मतलब हो गया दुखी और नाराज, ठीक है। तो इतने सारे नाराज के वर्ड मिल गए और आपका आंसर क्या हो गया यहाँ पर? आंसर हुआ बी, क्योंकि इसका मतलब होता है खुश होना और यही है उसका एंटोनियम। फाइव का आंसर हुआ बी। और ये रहा हमारा छठा क्वेश्चन। देखिए छठा क्वेश्चन में क्या कह रहा है? छठा क्वेश्चन में यहाँ दिया है इनडायरेक्ट स्पीच। इनडायरेक्ट का मतलब हुआ कि हमारा जो क्वेश्चन है वो इनडायरेक्ट में होगा और हमें क्वेश्चन बनाना किसमें है उसको डायरेक्ट में पता करना होगा कि इसका डायरेक्ट क्या रहा होगा। ये इनडायरेक्ट से डायरेक्ट बनाना है। तो क्वेश्चन पढ़ के देखते हैं। My friends से, अब इस से पर ज़रा ध्यान रखिएगा, से जो है वो है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। आगे लिखा है many young people are, are पे ध्यान रखिएगा, और very active on social media, और ये लिखा है नाउ, इतनी चीज़ों पर ध्यान रखिएगा। अच्छा, आपकी जो मेन रिपोर्टिंग वर्ब है वो से, से केस में है, से है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में, यानी कि से केस में हो गई, प्रेजेंट में हो गई। अगर आपकी से प्रेजेंट में है तो जो रिपोर्टेड है, रिपोर्टेड जाहिर सी बात है कि चेंज हुआ नहीं होगा। अगर ये से प्रेजेंट में है तो आर चेंज नहीं किया गया है, चेंज नहीं किया गया है, इसका मतलब ये प्रेजेंट में था और प्रेजेंट में है। चलिए, और आगे लिखा है नाउ, नाउ का नाउ ही रह गया, तो फिर जब अगर ये से पास्ट में नहीं है तो रिपोर्टेड में कुछ चेंज ही नहीं होना था, पर्सन चेंज होना था और कोई पर्सन लगा ही नहीं हुआ है, कोई प्रोनाउन लगा ही नहीं है, आई वी यू का प्रयोग ही नहीं किया गया है और कुछ चेंज होना नहीं था इसमें। तो चलिए हम लोग देखते हैं अब आपके ऑप्शन कौन से होंगे। याद रखिएगा सारा कुछ प्रेजेंट में था, ठीक है, सारा कुछ प्रेजेंट में था, तो यहाँ पे सेड लिखा हुआ है, ये आपका गलत हो गया, पहले ही गलत हो गया, ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ देखिए से लिखा हुआ है, यहाँ सही हो गया। इन्वर्टेड का लगा मेनी यंग पीपल वर लिखा हुआ है, कहा था ना कि सब कुछ प्रेजेंट में ही है, तो प्रेजेंट है तो प्रेजेंट में चेंज हुआ ही नहीं रहा होगा, यानी कि ये भी गलत है। अब यहाँ देखिए my friends are saying, जब क्वेश्चन में से लिखा था जब आंसर में से लिखा था तो आर सेइंग कहाँ से होगा, ये भी नहीं हो सकता। चलिए इनको भी हटाइए। अब एक चौथा वाला जो ऑप्शन है वो आप पढ़िए चाहे ना पढ़िए, इसको होना ही है। देखिए यहाँ लिखा माय फ्रेंड से, इन्वर्टेड कैमरा लगा, मेनी यंग पीपल आर, देखिए यहाँ भी आर लगा हुआ है। And very active on the social media now, देखिए यहाँ पे नाउ भी लगा हुआ है। तो यही डी वाला है जिसमें सब कुछ ठीक ठाक है, तो आपका इसका आंसर हो गया डी। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर रहा सेवन। क्वेश्चन नंबर सेवन में कह क्या रहा है जरा देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, थोड़ा और ऊपर कर देते हैं। ये रहा आपका question number seven. Question number seven में कह रहा है कि करेक्ट पैसिव फॉर्म बताइए। तो करेक्ट पैसिव फॉर्म मतलब ये सेंटेंस एक्टिव वॉइस है। एक्टिव वॉइस से शुरू में लिखा एट द लास्ट मोमेंट, इससे हमें कोई लेना देना नहीं है। अ फायरमैन, अ फायरमैन हमारा सब्जेक्ट हो गया। पुल्ड क्या है, हमारी वर्ब हो गई, पुल्ड आउट। उसके बाद मनोहर क्या हुआ, हमारा ऑब्जेक्ट हो गया। फ्रॉम द बर्निंग बस, जलती हुई बस से। तो एक फायरमैन ने मनोहर को जलती हुई बस से खींच के बाहर निकाला। हमारा सब्जेक्ट कौन है, वर्ब कौन है, ऑब्जेक्ट कौन है, मेन चीज़ हमारा यहाँ पर देखना है। ये इतने में हमारा सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट है। कौन है सब्जेक्ट, फायरमैन सब्जेक्ट हो गया, पुल्ड वर्ब हो गई और मनोहर हमारा ऑब्जेक्ट हो गया। तो जो पुल्ड है वो क्या है, पुल्ड है वर्ब की सेकेंड फॉर्म। तो वर्ब की सेकेंड फॉर्म है तो इसके बदले में हमें क्या लगाना पड़ेगा, वाज या वर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, और जो ऑब्जेक्ट है मनोहर वो पहले आ जाएगा, तो हो जाएगा Manohar was pulled out. By कौन हो गया, बाई के साथ लगेगा ये फायरमैन लग जाएगा, फायरमैन ने इसको खींच के बाहर निकाला था। चलिए सबसे पहले हम वाज के साथ थर्ड फॉर्म ढूंढते हैं, क्योंकि वर्ब की सेकेंड फॉर्म को पैसिव वॉइस में जब चेंज करते हैं तो वाज वर्ब के साथ थर्ड फॉर्म लगती है। ये देखिए वर्ब की सेकेंड फॉर्म है, हमें वाज के साथ थर्ड फॉर्म चाहिए, तो ये वाज के साथ पुलिंग आईएनजी फॉर्म है, ये तो नहीं होगा। दूसरा लिखा है ये वाज के साथ पुल्ड आउट, इसकी संभावना है। यहाँ वाज के साथ पुल्ड आउट, इसकी संभावना है। यहाँ हैड बीन के साथ पुल्ड आउट, ये नहीं हो सकता। दो हमारे कट गए, तो दो कट गए तो ये हमारे दो बचे हैं। यहाँ देखिए फायरमैन वाज पुल्ड आउट, क्या फायरमैन ने निकाला था ना, फायरमैन को थोड़े निकाला गया था। तो निकाला किसको निकाला गया था, मनोहर को। किसने निकाला था, फायरमैन ने निकाला था। तो यहाँ जहाँ फायरमैन लिखा है यहाँ मनोहर लिखना चाहिए था। तो हमारा आंसर क्या होगा, सी वाला होगा, ठीक है ना। फायरमैन ने मनोहर को निकाला था, तो पैसे में मनोहर सब्जेक्ट होगा ना, तो मनोहर आगे आना चाहिए था। तो हमारा आंसर हुआ सी, सेवन का सी हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेवन क्वेश्चंस हम लोग कर चुके हैं, अब हम कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर एट। और क्वेश्चन नंबर एट में क्या दिया है कि आपको select the word which means same, तो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बताना है। एक सेंटेंस आपके सामने दिखा, देखिए ये लिखा हुआ है, और सेंटेंस क्या है, a person who arranges and sells कट फ्लावर्स। तो कोई ऐसा आदमी जो फूलों को खरीदता है, बेचता है, जो फूलों का व्यापार करता है, जो फूलों का बिजनेस करता है, तो फूल खरीदने और बेचने वाले को क्या कहते हैं? ठीक है, चलिए प्रोफेशन से रिलेटेड वर्ड है। कभी हम प्रोफेशन से रिलेटेड, अ, क्या कहते हैं, थीमेटिक वोकैब बना देंगे। ये थीमेटिक वोकैब में आएगा, आएगा जो प्रोफेशन, प्रोफेशन से रिलेटेड होगा, जल्दी ही कर देंगे, आप लोग ज़्यादा परेशान मत होइए। तो उसमें सारे के सारे जितने भी प्रोफेशन अभी तक SSC में पूछे गए हैं सारे के सारे मैं कर दूंगा। तो एक पर्सन जो फूल बेचता है उसे क्या कहते हैं? देखिए हॉर्टिकल्चर का मतलब क्या होता है? हॉर्टिकल्चर होता है बागवानी करने वाला, गार्डनिंग करने वाला, ठीक है ना। कौन हो गया हॉर्टिकल्चर? ये गार्डनिंग करता है, फूलों को खरीदना बेचने वाला, कट फ्लावर्स नहीं बेचता ये। फ्लोरिस्ट जो होता है ये कट फ्लावर बेचता है। तो आपका आंसर क्या हुआ? बी हुआ। ये फ्लोरिस्ट कट फ्लावर बेचा करता है। एंथ्रोपोलॉजिस्ट क्या होता है? मानव विज्ञानी, ठीक है ना। ये क्या होता है? मानव शास्त्री, मानव विज्ञानी। बॉटनिस्ट क्या होता है? वनस्पति विज्ञान वाला होता है। चलिए ठीक है, तो अगला क्वेश्चन हम लोग करते हैं। आठ क्वेश्चन हो चुका और ये रहा आपकी स्क्रीन पर दमकता दमकता क्या सा नाइन्थ क्वेश्चन। अब यहाँ देखिए खाली जगह दी हुई है, अब आगे ज़्यादा कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं कि इसमें करना क्या है। Priya has a very dash nature. यह प्रिया के नेचर के बारे में, कोई प्रिया नाम की लड़की है जो बहुत डैश नेचर की है। और आगे लिखा है कि does not accept financial help even from her own parents. वो ऐसी लड़की है, इतना डैश लड़की है कि वो अपने पेरेंट्स से भी आर्थिक मदद नहीं लेती, फाइनेंशियल हेल्प नहीं लेती है, ठीक है। तो चलिए अब कैसी लड़की होगी? इंडिपेंडेंट लड़की हो सकती है, हाँ हो सकती है। बायस्ड लड़की होगी? बिल्कुल नहीं होगी। बायस्ड का मतलब क्या होता है? बायस्ड का मतलब होता है प्रेजुडाइज्ड। प्रेजुडाइज्ड का मतलब क्या होता है? अब कहेंगे कि एक, एक का मतलब बताए तो दूसरे का मतलब का भी मतलब बताएं। प्रेजुडाइज्ड का मतलब होता है पूर्वाग्रह से ग्रसित, किसी धारणा से बधी हुई, आप ये हो जाता है, ठीक है ना। और इम्पार्शियल का मतलब भेदभाव रहित, अनबायस्ड हो जाएगा। इम्पार्शियल मतलब अनबायस्ड, जिसमें कोई भेदभाव नहीं होता। और डिसइंटरेस्टेड का मतलब जिसको किसी चीज़ में इंटरेस्ट नहीं है, जिसको उसमें अरुचि होती है, तो वो डिसइंटरेस्टेड जिसमें अरुचि होती है। इम्पार्शियल जिसमें भेदभाव नहीं होता। बायस्ड का मतलब जो पूर्वाग्रह से ग्रसित हो गया। तो इंडिपेंडेंट, देखिए आर्थिक मामलों में कैसी होगी? अगर कोई लड़की अपने माँ बाप से आर्थिक मदद नहीं लेती है तो इन चारों में से क्या हो सकती है? इन चारों में वो आर्थिक रूप से इंडिपेंडेंट होगी, उसकी खुद की। जैसे आप लोग पढ़ लिख रहे हैं, पढ़ेंगे लिखेंगे, जॉब मिल जाएगी, पता लगा इनकम टैक्स ऑफिसर हो गए, तो अब जब इनकम टैक्स ऑफिसर हो जाएगा तो माँ बाप से मदद लेने की ज़रूरत नहीं रहेगी। तब आप क्या कहेंगे? मदद दिया करेंगे, तो आपको क्या कहा जाएगा? अब आप इंडिपेंडेंट हो गए हैं, ठीक है, आर्थिक रूप से अपने पैरों पर खड़े हैं, ठीक है। तो ये हो गई बात। चलिए आगे बढ़ते हैं। नौ क्वेश्चन हम लोग कर चुके हैं और ये रहा आपकी स्क्रीन पर आपका question number ten. Question number ten में क्या है? देखिए अंडरलाइन किया हुआ है कुछ पार्ट, ये अंडरलाइन किया हुआ है, इन्होंने दिया अंडरलाइन पार्ट को सब्स्टिट्यूट करना है। अगर इसमें कोई मिस्टेक है तो, अगर मिस्टेक ना हो तो ज़बरदस्ती गलती मत निकाला करिए। अच्छा, एक आदत आप लोगों की आदत ख़राब है, अगर पूछ लिया गया इम्प्रूवमेंट करना है तो आप ज़बरदस्ती निकालेंगे, नहीं होगा तब भी निकालेंगे, अब कहे गए हैं भाई तो निकालेंगे, काहे नहीं, ठीक है। या किसी से बार बार पूछे कोई गलती कोई गलती कोई गलती, तो ज़बरदस्ती की गलती निकाल आती है। ऐसे ही एरर में आप लोग ज़बरदस्ती निकाला करते हैं और इम्प्रूवमेंट में ज़बरदस्ती निकाला करते हैं। अरे भाई एक ऑप्शन ये भी तो होता है, कोई ज़रूरी है कि आप इम्प्रूवमेंट करिए ही करिए, जब ज़रूरत नहीं है तो क्या ज़रूरत है यहाँ पे ज़बरदस्ती का इम्प्रूवमेंट करने की। चलिए क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन दिखा है कि चाइल्ड इज़ क्राइंग, बच्चा रो रहा है। अब बच्चा है बच्ची है नहीं पता मुझे। बिकॉज सी, हाँ ठीक है बच्ची है, she can not find her mother. अब देखिए उसकी माँ नहीं मिल रही है तो बच्ची रो रही है, ठीक है। तो बच्ची माँ नहीं मिल रही है, माँ नहीं आ, मतलब दिख रही है, she can not find her mother, वो अपनी माँ को नहीं पा रही है। और उसके बाद क्या है, रो रही है कंटिन्यूअस टेंस में। अब इसमें कोई गलती ही नहीं है, जब गलती नहीं है तो नो इम्प्रूवमेंट होगा। अब देखिए ये मत पूछिएगा कि गलती नहीं है तो क्यों नहीं है। अब भाई नहीं गलती है तो नहीं है, अब जब गलती नहीं है तो उसमें क्यों कहाँ से बताएंगे। हाँ गलती होती तो क्यों बता देते, जब गलती ही नहीं है तो क्यों कहाँ से बताएं। अब उसमें कोई रूल तो अप्लाई हो नहीं रहा है कि हम बताएं कि इसमें ये वाला नियम लगा है, ठीक है। तो जब गलती निकलेगी तभी रूल बता सकते हैं, जब कोई गलती ही नहीं होगी तो उसमें रूल वगैरह नहीं बता सकते हैं, ठीक है। संतोष करिए, आगे बढ़िए। अब ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर में क्या कह रहा है, इनकरेक्टली स्पेल्ड। इनकरेक्ट स्पेलिंग किसकी है बताइए। देख रहे होंगे आप लोग सारा का सारा वर्ड, विकेरियस की सही है, विशियस की सही है, कैलस की सही है, हीनस की गलत है। क्या गलत है? हीनस में देखिए पहले ई होगा उसके बाद आई होगा, ठीक है। हम जानते हैं अपने रटा होगा कि जनरली किसी भी वर्ड के बाद पहले आई होता है फिर ई होता है, लेकिन सी लगा होता है तो पहले ई होता है बाद में आई होता है, ठीक। हमेशा सी के बाद पहले ई होगा बाद में आई होगा, बाकी सारे लेटर्स के साथ आई होगा तब ई होगा। लेकिन इसके कुछ एक्सेप्शन भी होते हैं इस वाले रूल के, कि किसी भी लेटर के बाद पहले आई होगा तब ई होगा, केवल सी के बाद ई आई होगा। इसके कुछ एक्सेप्शन भी हैं, जैसे एक इसके एक्सेप्शन यही हो गया, मान लीजिए दियर है, T H E I R होता है, T H E I R पहले ही होगा बाद में I R होगा। जैसे सीज होता है, S E I Z E होता है। तो ऐसे और भी कई हैं इसी तरह के। लेज़र होता है, L E I S U R E होता है, इसमें होता है, ठीक है। तो इसी तरह और भी कई सारे वर्ड हैं। तो उसी तरह से एक वर्ड है हीनस, ठीक है ना। तो हीनस में भी यही चीज़ होती है। हीनस में जो आई ई है वो नहीं होता, बल्कि एच ई आई होगा। ये किस में आ जाएगा, थोड़े से एक्सेप्शन की कैटेगरी में आता है। हीनस का मतलब क्या होता है, जघन्य, जघन्य कह सकते हो आप। और क्या कह सकते हो, ब्रूटल, ठीक है, कहते हैं ना बहुत ही ब्रूटल है।
तो जघन्य या ब्रूटल को कहा जाता है हीनस। कैलस का मतलब क्या होता है? अनकाइंड। कैलस का मतलब अनकाइंड कहें या क्रूएल कहें, हाँ क्रूएल ज़्यादा ठीक सूटेबल होगा। क्रूएल का मतलब निर्दयी होता है, एकदम जिसके अंदर दया नहीं होती है। विशियस का मतलब दुष्ट होता है, ये कैसे बना है? वाइस। वाइस का मतलब दुर्गुण होता है, और वाइस को अगर विशियस बना देंगे तो क्या होगा? दुर्गुणों से भरा हुआ, ठीक है। तो आप हिंदी अंग्रेजी मिला के कहेंगे तो फुल ऑफ दुर्गुण, ठीक है, फुल ऑफ दुर्गुण मतलब फुल ऑफ वाइसेस, बुराइयों से भरा हुआ। तो जो बुराइयों की खान है, एक दो नहीं हजारों बुराइयां हैं जिसके अंदर, उसको क्या कहते हैं? विशियस। और विकेरियस क्या होता है? विकेरियस होता है किसी की जगह पर, जैसे आप क्रिकेट खेल रहे हैं, आपके पैर में चोट लग गई, आपकी जगह पर कोई और गया खेलने के लिए, तो उसको कहते हैं विकेरियस। आप उसको कह सकते हैं रिप्रेजेंटेटिव, जो किसी दूसरे की जगह पर काम करने गया है, तो रिप्रेजेंटेटिव, या you can say इसको क्या कह सकते हैं, प्रतिनिधि कह सकते हैं। तो ये हुआ आपका 11 क्वेश्चन। तो आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 12 पर। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 12 में क्या कहा गया है। ये पूछा गया है fond of company. Fond of company के लिए आपको one word substitution. Fond of company को एक वर्ड से आप सब्सटीट्यूट कर दीजिए। क्या सब्सटीट्यूट करेंगे? चीयरफुल का मतलब क्या होता है? ऐसा आदमी जो हमेशा खुश मिजाज होता है, जॉयफुल होता है। चीयरफुल का मतलब क्या हुआ? जॉयफुल, प्लेजेंट होता है, हमेशा खुश मिजाज रहता है, हमेशा मनहूसों की तरह मुंह लटकाए नहीं रहता, खुश रहता है, प्रसन्न रहता है। ग्रेसियस का मतलब क्या होता है? कृपालु। ग्रेसियस का मतलब क्या होता है? कृपालु। भगवान के लिए कहा जाता है कि भगवान बड़े ग्रेसियस हैं, तो जो दूसरों पर कृपा किया करता है, दया किया करता है, वो कृपालु होता है। अगला वर्ड देखते हैं क्या होता है। ये लिखा एमिएबल। एमी जहाँ भी लग जाएगा वो किसके लिए लगता है? मित्र के लिए। और एमिएबल का मतलब क्या हुआ? मित्रवत हो गया, बड़ा ही डिसेंट आदमी होगा, बड़ा शालीन होगा, ठीक है, बहुत मित्रवत, अ, लोगों से व्यवहार करता है, फ्रेंडली होता है बहुत आदमी। इसको क्या कहोगे आप? फ्रेंडली कहोगे, कार्डियल कहोगे, जीनियल कहोगे, ये सारे वर्ड इतने बता दिए हमने। एमिएबल, फ्रेंडली, कार्डियल, जीनियल, सब सारे वर्ड हैं। अच्छा, ग्रेगेरियस का मतलब क्या होता है? ग्रेग का मतलब क्या होता है? झुंड होता है, कहीं भी लग जाए ग्रेग, ग्रेग माने क्या हुआ? झुंड। तो ग्रेगेरियस का मतलब क्या हुआ? जो आदमी झुंड में रहना पसंद करता है। अब झुंड का मतलब जानवर थोड़े नहीं कि आप झुंड में रहेंगे, मतलब समूह में रहना पसंद करता है, सामाजिक होता है, अकेले नहीं, दो चार लोगों के साथ उठना बैठना उसको अच्छा लगता है, उसको क्या कहते हैं? ग्रेगेरियस। यही लिखा है ना फंड ऑफ कंपनी, जिसको दो चार लोगों का साथ रहना अच्छा लगता है वो आदमी क्या कहा जाएगा? उस आदमी को कहा जाएगा ग्रेगेरियस। ठीक है ना, हो गई बात, कोई शक शुबा डाउट नहीं होना चाहिए। इसका आंसर हुआ डी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
तो आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन और ये रहा थर्टीन में क्या कह रहे हैं भैया, थर्टीन में कह रहे हैं कि आप इसका साइनोनियम बताइए। किसका साइनोनियम बताना है आपको? एंक्रोच का। एंक्रोच का मतलब क्या होता है? अतिक्रमण। ये तो आपने सुना होगा, ज़रूर सुना होगा। अतिक्रमण का मतलब क्या होता है? कुछ दबंग टाइप के लोग होते हैं, सरकारी ज़मीन पर कब्जा कर लेते हैं या किसी गरीब आदमी की ज़मीन पर कब्जा कर लेते हैं। तो अतिक्रमण का मतलब क्या हुआ? To try to occupy a land, a piece of land forcefully, ठीक है ना, ये होता है। आप विदाउट परमिशन किसी की uh, घर में, किसी के एरिया में प्रवेश कर गए हैं तो वो होता है एंक्रोच, अतिक्रमण, ज़बरदस्ती कब्जा करना। चलिए देखते हैं इसका कौन सा साइनोनियम हो सकता है इसमें। फॉरगेट का मतलब भूल जाना, ये होगा नहीं। डिसरिगार्ड का मतलब क्या होता है? अनदेखा करना। तो डिसरिगार्ड और इग्नोर दोनों एक दूसरे के साइनोनियम क्या हो गए, समझ में आ गया। डिसरिगार्ड द मीन्स इग्नोर करना, अनदेखा करना, नज़रअंदाज करना, भावना देना किसी को। और एंट्रूड का मतलब क्या हुआ? एंट्रूड का मतलब घुसपैठ करना, ठीक है। एंट्रूड क्या हुआ? घुसपैठ करना, बिना पर, बिना परमिशन किसी की एरिया में प्रवेश करना। और एंक्रोच का मतलब यही होता है, बिना प्रवेश परमिशन किसी की एरिया में प्रवेश करना। तो एंक्रोच इक्वल टू एंट्रूड, हो गई बात क्लियर। इसका आंसर क्या होगा? डी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। देखिए बड़ा क्वेश्चन है इसलिए हमने इसको एक बार स्टेटमेंट अलग कर रखा है। स्टेटमेंट में क्या दिया है? जम्बल्ड आर्डर, ठीक है, और कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आगे बढ़ जाओ। ठीक, आप कह रहे होंगे कि ऐसे कैसे जम्बल्ड आर्डर, एक वर्ड पढ़ लिया तो हम समझ गए ना उसमें करना क्या है। देखिए ये थोड़ा बड़ा था इसलिए हमने इसकी साइज थोड़ी छोटी कर दी है, कोई बात नहीं, आप पढ़ के देखिए। लिखा हुआ है cheetah are one of the world's most recognisable cats और known specially for their speed. ये चीता के बारे में क्या दिया गया, एक जनरल स्टेटमेंट दे दिया गया है कि चीता वर्ल्ड के मोस्ट रिकॉग्नाइजेबल कैट्स में से एक है और अपनी स्पीड के लिए जाने जाते हैं। ये जनरल बात हो गई। आगे लिखा है कि their faces, their faces too are distinguished by prominent black lines. अब एक एक पहचान दे रहे हैं। देखिए यहाँ पर फेस की दे दी है, यहाँ पे क्या है और ए वाले में क्या है, ए में ओवरऑल चीते के बारे में बात की गई है और यहाँ क्या कर दिया, फेस के बारे में बात की गई है। और सी में देखिए cheetah are covered alone almost entirely with small black spot, ये दिखा small black spot on background of pale yellow, ठीक है। अब ये हो गया स्पॉट, इसके बारे में उसकी स्किन के बारे में बता दिया। और दे में they have long slender body, ये उनकी बॉडी लॉन्ग स्लेंडर बॉडी हो गई। एक एक लंबाई के बारे में दे दिया, वन पॉइंट टू मीटर होता है, चार फीट के करीब, और उसमें लॉन्ग टेल होती है। तो इसकी बॉडी की एक एक चीज़ के बारे में बताया। पहला सेंटेंस क्या कह रहा है, ए वाला, ए वाला सेंटेंस चीता के बारे में एक जनरल जानकारी दे रहा है। ए वाला क्या हो गया? जनरल हो गया। बाकी सब जितने हैं, बी हो गया, सी हो गया, डी हो गया, ये सब क्या हो गए? स्पेसिफिक। कोई पूंछ के बारे में है, कोई बालों के बारे में है, कोई सिर के बारे में है, कोई माथे के बारे में, कोई गर्दन के बारे में। तो हर सेंटेंस चीता के एक एक पार्ट के बारे में है, जबकि ए वाला क्या है? होल चीता के बारे में है। इसका मतलब आपका सेंटेंस स्टार्ट किससे होगा? ए से। ए के बाद इसमें बी या सी या डी कोई भी आ जाए। और हम देखते हैं कि केवल एक है जिसकी शुरुआत ए से हुई है, तो हमें पूरा पैसेज पढ़े बिना ही सॉल्व हो गया। बात क्लियर हो गई कि नहीं हो गई? चलिए आते आगे बढ़ते हैं। और ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में पूछा है आपका सिनोनियम। सिनोनियम किसका पूछा है? अपारेंटली। अपारेंटली का मतलब क्या होता है? क्लियरली। क्या होगा? क्लियरली। और क्या पूछ सकते हैं आप? ऑब्वियसली, क्लियरली, ऑब्वियसली, ये क्या होता है? स्पष्ट रूप से, एकदम क्लियर रूप से। ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं। आगे देखते हैं क्या होगा इसमें। स्टाइलस गिर रहा हाथ से। चलिए, अपारेंटली स्पष्ट रूप से, सीमिंगली वही हो गया स्पष्ट रूप से, कंसिडरेबली काफ़ी पर्याप्त होता है, कंसिडरेबली, ठीक, ये पर्याप्त हो गया। अनलाइकली जिसकी संभावना ना हो, क्वेश्चन क्वेश्चनेबली क्या हो गया? विवादित रूप से, यानी कि ये डिस्प्यूटिव हो जाता है। तो मतलब हमारा आंसर कौन सा होगा? सीमिंगली। आपका आंसर क्या हो गया इसका? अपारेंटली का ए हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, सॉरी सिक्सटीन, वन दिखाई नहीं दे रहा था। Question number sixteen, once more correct order लगाना है आपको, वही रीअरेंजमेंट का क्वेश्चन है। तो यहाँ देखिए पहला, फिर मैं वही बोलता हूँ, आप तीन सेट मेरे साथ दो सेट लगा सकते हैं, तीसरा सेट लगा रहे हैं, chsl मिला दूँ तो ये पांचवा सेट होगा। देखिए यहाँ क्या लिखा है, ही लिखा हुआ है। यहाँ क्या लिखा हुआ, on my visit to West Africa I met a young man. On my visit to, on my second visit to West Africa I met a young man. यहाँ मिला कौन है हमको? एक यंग मैन। और यहाँ लिखा I told him, और यहाँ लिखा he was. ठीक है, तो उसका मतलब हुआ कि एक चीज़ तो तय हो गई, ए में ही है और सी में हिम है और डी में ही है। तो इसका मतलब हुआ कि शुरुआत किससे होनी है? बी से होनी है। शुरुआत बी से होनी है तो या तो ये हो सकता है या ये हो सकता है, यानी ये दोनों हमारे कट गए, ये दोनों किसी कीमत पर नहीं है। अब हमें यह देखना है कि बी के बाद ए होगा या बी के बाद डी होगा। ठीक है, चलिए बी से शुरुआत होगी, बी के बाद ए या डी में से क्या होगा ये देखना है। तो दोनों पढ़ के देख लेंगे ना। तो पहले देखिए यहाँ लिखा है on my second visit to West Africa I met a young man on board ship. तो शिप के बोर्ड पर मैं एक यंग मैन से मिला अफ्रीका जाते समय। अब हम देख लेते हैं बी के बाद डी या ए। तो देखिए डी में लिखा है कि he was going out to take up a job and banana plantation. वो बनाना प्लांटेशन में नौकरी ढूंढने के लिए जा रहा था। अब इसके बाद हम ए वाला देख लेते हैं। He confessed that he only, uh, that the only thing he was afraid of was snakes. उसको एक ही बात का डर था, सांपों का डर था। अच्छा, आप जानते हैं कि जहाँ केले लगाए जाते हैं, चूँकि उसकी तासीर ठंडी होती है, तो केले के खेतों में, केले के प्लांटेशन में सांप बहुत पाए जाते हैं। तो अब सांप का जिक्र पहले होगा या बनाना प्लांटेशन का जिक्र पहले होगा? तो जाहिर सी बात है पहले बनाना प्लांटेशन का जिक्र होगा, उसके बाद ही तो सांपों की बात आएगी। बिना बनाना प्लांटेशन के सांप की बात कैसे? अरे यार मैं तो गड़बड़ कर दिया। चलिए इसको सेकंड कर लेते हैं और इसको फर्स्ट कर लेते हैं। सबसे पहले क्या होगा? बी, बी के बाद क्या होगा? डी, डी के बाद क्या होगा? ए। ये बात आ गई। तो बी के बाद क्या आना चाहिए हमको? डी आना चाहिए। तो हमारा आंसर क्या हो गया? डी हो गया। आगे ज़्यादा कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं, दो क्वेश्चन पहले से ही गलत थे। आगे आते हैं, ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 में क्या होगा कि एट अ वर्कशॉप, अरे मैंने क्वेश्चन नहीं पढ़ा, ये है आपको नो एरर देखना है। नो एरर लिखा है मतलब एरर का क्वेश्चन है। At the workshop they were taught how to nail the pieces of wood together to create a toy. At the workshop ठीक है, मतलब कारखाने पर। दे वर टॉट, उन्हें पढ़ाया, उन्हें बताया गया, सिखाया गया। तो ये पैसिव वॉइस में किसने सिखाया है, यानी दिया, दे वर टॉट है। और कोई कार्य करना सिखाया जाता है तो how to nail, how to के साथ फर्स्ट फॉर्म लगती है। ये वाला पोर्शन भी सही, ये वाला पोर्शन भी सही। The pieces of wood together मतलब लकड़ी के टुकड़ों को कैसे एक साथ कील ठोक करके जोड़ा जाता है, टू क्रिएट टॉयज। तो ठीक है, इसमें तो कोई गलती है ही नहीं, सारे पोर्शन सही हैं। मतलब आपका आंसर क्या होगा? बी होगा, नो एरर। ठीक है, चलिए 17 क्वेश्चन हम लोग कर चुके हैं। We have already done 17 questions and now we are going to discuss question number 18। और क्वेश्चन नंबर 18 में क्या कहा गया? इनकरेक्ट स्पेलिंग बताना है। इनकरेक्ट स्पेलिंग में देखिए एंट्रीट की स्पेलिंग सही है, एनवेलप की स्पेलिंग गलत लग रही है। क्या गलत है स्पेल, स्पेलिंग एनवेलप में? देखिए ई एन वी ई इतना तो हुआ, उसके बाद सिंगल एल के बाद ओ पी होता है। भैया ये एल जो एल है वो डबल नहीं होता। अब जितना मैं लिखा हूँ इन्वेलप, ये क्या है? ये नाउन है। अब इसमें ई लगा दूंगा तो ये वर्ब हो जाएगी। बात समझ में आ गई क्या होगा? जब मैंने ई नहीं लिखा था तब तक ये वर्ब है। अब जब आप, अ, ई लगा देंगे, सॉरी जब तक ई नहीं लगा था तब तक ये नाउन है, जब इसमें ई लगा देंगे तो ये वर्ब हो जाएगी। तो अब क्या हो गई है? अब वर्ब हो गई। ठीक, जब ई नहीं लिखे थे तो ये नाउन था। तो इन्वेलप की स्पेलिंग गलत है। आंसर तो आपका क्या होगा? ए हो गया। ठीक है ना। चलिए औरों के बारे में देख लेते हैं। तो आंसर क्या है? आंसर हुआ बी आपका। इस एनवेलप की स्पेलिंग गलत है। एंट्रीट का मतलब क्या होता है? एंट्रीट का मतलब विनती करना, प्रे करना किसी से या रिक्वेस्ट करना। ठीक है, एंट्रीट हो गया, या आप इम्प्लोर भी कह सकते हैं इसको। बाकी प्ले और रिक्वेस्ट तो आप जानते ही हैं।
अरे शेक्सपियर वाले में तो बिसीच का भी यूज होता है। एनवाय का मतलब क्या होता है? एनवाय होता है राजदूत, ठीक है, एम्बेसडर कह सकते हैं। एंट्रस्ट मतलब किसी के ऊपर भरोसा करना। चलिए 18 क्वेश्चन हो गए। अब हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 19। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 19 में कहा क्या जा रहा है, एक अंडरलाइंड पार्ट है। जब भी आपको अंडरलाइंड पार्ट मिल जाए तो आप समझ लीजिए कि इस अंडरलाइंड पार्ट को इम्प्रूव करना है। अगर यहाँ कोई गलती है तो ज़बरदस्ती, फिर मैं ना कर रहा हूँ, ज़बरदस्ती मत निकालिएगा गलती, ठीक है। तो लिखा है कि the roof is being held up over, दो नहीं होगा, हेल्ड अप और ओवर दोनों नहीं होगा, टू स्टोन पिलर्स। तो किसी चीज़ को, अ, किसी चीज़ के ऊपर टिका देना, किसी, जैसे मान लो यहाँ क्या है, रूफ है और जो पिलर के ऊपर क्या हुआ है, टिका हुआ है, ये आपके क्या हो गए, ये आपका एक पिलर हो गया, ठीक है, ये आपका एक दूसरा पिलर हो गया। इस पिलर के ऊपर क्या टिकी हुई है, इस पिलर के ऊपर छत टिकी हुई है। ये हमारा पिलर थोड़ा छोटा हो गया, मान लीजिए दो पिलर के ऊपर हमारी छत टिकी हुई है, तो ये जो छत है वो पिलर के ऊपर टिकी हुई है। तो इसको जब किसी चीज़ के ऊपर कोई चीज़ टिकी होती है तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, होल्ड अप कहते हैं, ठीक है, होल्ड अप। अब इसकी पास्ट टेंस बनाएंगे तो हेल्ड अप हो जाएगी। तो हेल्ड अप के बाद फिर ओवर नहीं लगाना है, क्या होगा, केवल हेल्ड अप होगा। तो अब अच्छा, पिलर के ऊपर टिकी हुई है या पिलर पे है, ठीक है, तो इसमें गलती क्या हो जाएगी, देखिए इसमें गलती ये हो जाएगी कि, अ, पिलर के ऊपर है तो वहाँ ऑन वगैरह नहीं लगेगा बल्कि बाय लगेगा, पैसिव में सेंटेंस बन रहा है। चलिए देखते हैं, the roof is being held up नहीं, द रूफ इज हेल्ड, ठीक है, the roof is held, no substitution होगा नहीं, और was held above, was held above नहीं लगाना है, इज हेल्ड अप बाय या इज होल्ड अप ऑन। तो पहली बात तो इज के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये जो इज के साथ होल्ड लगा या लगता नहीं, इसके बाद फर्स्ट फॉर्म कभी नहीं लगेगा। ए और बी ऑलरेडी गलत हो चुका है। इसके बाद हेल्ड क्या है, वर्ब की थर्ड फॉर्म है, हेल्ड अप हो गया, टिका होना, और बाय द पिलर्स मतलब क्या हुआ, दो पिलर के ऊपर ये टिका हुआ, बाय मतलब लगा पैसिव वॉइस में लगता ना एजेंट के पहले बाय, तो ये पैसिव वॉइस वाला बाय लग गया और पैसिव में सेंटेंस बना ही है, तो आपका आंसर क्या हो गया यहाँ पर, सी हो गया। चलिए करते हैं क्वेश्चन नंबर 20, और ये 20 में क्या दिया हुआ है, देखिए एंटोनियम दिया हुआ है। एंटोनियम दिया है, किसका एंटोनियम लगाना है आपको, हेरोइन का। देखिए यहाँ लगा दिया था मैंने, नीचे लिखना चाहिए था, गलती से यहाँ पीछे चला गया। हेरोइन का एंटोनियम आपको बताना है, और हेरोइन का मतलब जानते हैं क्या होता है, हैरोइंग का मतलब होता है वरीइंग। देखिए ये हैरोइंग और ये वरीइंग एक जैसा होता है, मतलब परेशान करने वाला, चिंता दिलाने वाला। तो हैरोइंग और वरीइंग साइनोनियम हो गए, ठीक है। तो ये तो आपका आंसर नहीं होगा क्योंकि एंटोनियम ढूंढना है। रिपीटेटिव का कोई लेना देना है नहीं यहाँ पे। स्ट्रेसफुल का मतलब क्या हुआ, वो भी हमें तनाव ही देता है, चिंता ही देता है, तो करीब ये भी सिमिलर हो गया, तो ये भी नहीं होगा। प्लीजेंट का मतलब खुशी देने वाला, सुखद, तो यही होता है चिंता कर, चिंताजनक का क्या होगा, प्लेजेंट होगा। तो ये आपका हुआ आंसर डी। हम लोग कर चुके ट्वेंटी क्वेश्चन, अब हमारे पास बचे हैं पाँच क्वेश्चन। पाँच क्वेश्चन किसके हैं, ये क्लोज टेस्ट के हैं। अब वो स्टेटमेंट ही हम ये पढ़ नहीं रहे हैं, आप समझ लीजिएगा क्यों नहीं पढ़ रहे हैं statement. You are intelligent enough to understand, ठीक, ये हम क्यों नहीं पढ़ रहे हैं। नीचे ये दिख रहा है ना, ये क्लोज टेस्ट दिख रहा है, तो हमें उस पर जाने की क्या ज़रूरत है यार, क्यों टाइम वेस्ट करोगे, सीधे आ जाओ अपने क्वेश्चन पर। चलिए, तो हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है बच्चा लोगों, Equiano, Equiano was born in 1745। Equiano 1745 में पैदा हुआ था, कहाँ, नाइजीरिया में पैदा हुआ था। आगे लिखा when he dash about 11, उम्र बता रहे हैं। अब ये 1745 की बात है तो ये पास्ट की बात होगी। When he was about 11, मैं पहले ही लगा दिया, वही लगेगा ही वहाँ और कोई मतलब ही नहीं है। When he was about 11 तो एक्विनो वाज किडनैप, तो उसका किडनैप हो गया था। And sold to slave traders, और जो स्लेव के व्यापारी होते थे, गुलामों के व्यापारी, उनको बेच दिया गया था। और गुलामों के व्यापारी कहाँ जा रहे थे, गुलामों के व्यापारी जा रहे थे हेडेड। हेडेड के बाद हमेशा क्या यूज़ किया जाता है, फिक्स है, ऑप्शन ना देखिए तब भी हेडेड के बाद फिक्स है क्या लगाना, टू, ये तय बात है, हेडेड के बाद टू लगेगी। अगर यहाँ पे टू ना मिला तो समझ लिया आंसर गलत है, क्वेश्चन ही गलत बन गया है। हेडेड के बाद टू होना ही होना है। चलिए यहाँ हो गया headed to the West Indies, ये लोग कहाँ जा रहे थे, वेस्ट इंडीज जा रहे थे। Though he spent a brief dash in state of Virginia, Virginia की स्टेट में उसने एक ब्रीफ डैश बिताया। अब क्या बिताया बताओ, समय ही तो लगता है। तो 23 में कोई समय से रिलेटेड कोई वर्ड यूज किया जाएगा, ये बात तय है। आगे लिखा है much of Equiano's time dash serving, तो उसका ज़्यादा से ज़्यादा समय किस काम में बीता, यहाँ बीतने के लिए लगा है, समय बिताने के लिए। उसका ज़्यादा से ज़्यादा समय बीता 24 में बीता, किस काम में बीता, सर्विंग ऑन स्लेव शिप्स, वो स्लेव शिप्स पे काम करता रहा, इसी समय में उसका उसी काम में ज़्यादा समय बीता। ब्रिटिश नेवी वेसल्स कहाँ कहाँ, स्लेव शिप्स में और विशेष ब्रिटिश नेवी वेसल्स पे वो सर्विस करता रहा। In his service on these dash, in these चीज़ों पर, इन दीज चीज़ों, अच्छा ऊपर किन चीज़ों का नाम लिया गया है बताइए, ऊपर नाम लिया गया है शिप्स का, वेसल्स का, तो इन दीज के बाद भी तो इन्हीं शिप या वेसल में से कोई एक चीज़ आनी चाहिए, क्योंकि इसके ठीक पहले इसी चीज़ का जिक्र हुआ है। तो कुल मिलाकर के पैसेज में हमें आपको कुछ भरना ही नहीं था, इन्होंने ऑलरेडी भर भरा के दे ही रखा है, आपको ढूंढना था क्या होगा। तो देखिए 1745 की बात है तो ही के साथ क्या लगाएंगे आप, वाज लगाएंगे। यहाँ इज और आर की तो कोई मतलब ही नहीं है, और ही के लिए हम वर लगाएंगे नहीं तो वाज लगाएंगे, जाहिर सी बात है, इसमें कौन सी इतनी मशक्क़त की बात है। ठीक है, इतना आसान क्वेश्चन भी ना भर पाए तो फिर फ़ायदा क्या है। अब यह है क्वेश्चन नंबर 22, मैंने बताया ही था हेडेड के बाद टू ही लगता है, फिक्स है जी, हेडेड के बाद टू लगेगा। आपका ऑप्शन कौन सा हुआ, बी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 23। आप कहेंगे कि ये तो बिना बताए जल्दी जल्दी करते जा रहे हैं, चलिए ये हो गया। उसने एक ब्रीफ डैश बिताया, though he spent a brief dash in the state of Virginia. Virginia प्रांत में उसने कुछ एक थोड़ा सा क्या बिताया, एक छोटा सा युग होगा, एरा माने युग होता है, तो ब्रीफ एरा नहीं होता, बहुत लॉन्ग एरा होता है। ब्रीफ एज भी नहीं होगी, ब्रीफ लाइफ भी नहीं होती, ब्रीफ क्या होता है, पीरियड होगा। He spent a brief period, period लगता है टाइम के लिए। बात समझ में आई? तो इसका आंसर क्या होगा, डी होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 24। देखिए क्वेश्चन नंबर 24 क्या कह रहा है, 24 में यहाँ लिखा हुआ है तो much of Aquino's time dash serving, तो एक्विनो का ज़्यादा से ज़्यादा समय बीता। तो अब बताइए इज स्पेंट होगा, इज यहाँ लगने का कोई चांस नहीं है, हैज यहाँ लगने का कोई चांस नहीं है। अच्छा टाइम स्पेंट, टाइम खुद बीता या टाइम स्पेंट किया गया? टाइम स्पेंट तो एक्टिव वॉइस में हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा। टाइम बीतना एक्टिव वॉइस में नहीं होगा, टाइम बीतना पैसिव वॉइस में होगा, क्योंकि टाइम खुद नहीं बीतता बिताता है। तो यहाँ क्या आंसर हो गया, टाइम वाज स्पेंट, उसका ज़्यादा से ज़्यादा समय व्यतीत हुआ। तो ये समय अगर सब्जेक्ट बनाओगे तो पैसिव में होगा, ही को सब्जेक्ट बनाते तो भले एक्टिव वॉइस में हो जाता, तो इसलिए यहाँ वाज के साथ स्पेंट लगेगा। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा आज का आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25। और क्वेश्चन नंबर 25 हमारा क्या कह रहा है, कह रहा है कि इन हिज सर्विस, अपनी सर्विस में ऑन दीज डैश, अब दीज क्या, ये स्लेव शिप्स हो गया और ये मर्चेंट नेवी वेसल्स हो गए। तो अब इसके लिए आप क्या लगाएंगे बताइए ज़रा, क्या लगाएंगे, लिंटर, लिनर्स, लाइनर्स लगाएंगे। लाइनर्स क्या होते हैं, लाइनर्स एक्चुअली समुद्री जहाज़ों को कहा जाता है। क्राफ्ट क्या होते हैं, वो हवाई जहाज़ वगैरह होते हैं। शिप्स का जिक्र यहाँ भी हो चुका है, टैंकर तेल वाले होते हैं। तो हमें दीज के साथ क्या लगाना, ध्यान ये रखना है दीज के साथ। तो दीज के साथ हम वही चीज़ लगा सकते हैं जिसका जिक्र पैसेज में हुआ है। और जहाज़ों के लिए, पानी के जहाज़ों के लिए किसका जिक्र पैसेज में हुआ है, दो चीज़ें हैं, एक शिप है और एक वेसल है। इन्हीं शिप और वेसल में से कोई एक, एक ऑप्शन या तो ये या तो ये यहाँ पर आना चाहिए था। तो ये दिया हुआ है, ये नहीं दिया हुआ है, तो हमारा आंसर क्या होगा, बी होगा। कोई डाउट, कोई शक शुबहा होनी नहीं चाहिए। I think everything is clear, there should be no doubt about any answer. If yet if you have any doubt, comment in, uh, comment box, I will, uh, make you clear. चलिए ठीक है, तो ये रहा आज का cgl का सेट नंबर 3 जो कि 2020 में हुआ था। फिर हम लोग अभी अगला वाला जो सेट होगा वो chsl का थ्री हो, थर्ड होगा, उसके बाद फिर cgl का सेट नंबर 4 लेकर के आने वाले हैं। तब तक इंतज़ार करिए, स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, पढ़ाई करते रहिए। Till then take care, thank you.